हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बताऊंगा अचारी chicken मसाला कैसे बनाया जाता है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और इसे बनाने के लिए फ्रेश मसालों का यूज़ किया जाता है। कोई भी एक्स्ट्रा पाउडर वाले मसाले यूज़ नहीं किए जाते हैं। और ये देखिए आप कलर देखिए chicken का, chicken बहुत ही सॉफ्ट और जूसी भी बनता है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले एक किलो दो सौ ग्राम यहाँ पे मैंने chicken लिया है और ये देखिए chicken के जो पीसीज है ना वो मैंने छोटे नहीं करवाए हैं। तो सबसे पहले हम chicken को धोएंगे, उसके बाद हम इसके पीसीज करेंगे। धोने के लिए आपने क्या करना है, एक चम्मच इसमें नमक ऐड कर दीजिए और एक चम्मच आपने इसमें विनेगर या नींबू का रस ऐड करना है। नमक और विनेगर के साथ आप chicken को धोते हैं, अच्छी तरह से इसमें जो एक्स्ट्रा ब्लड लगा होता है वो निकल जाता है और chicken अच्छी तरह से साफ भी हो जाता है। chicken को खाने में स्मेल भी नहीं आती है। तो ये देखिए पानी मैंने chicken में डाल दिया है। कम से कम दस मिनट तक ना इसी नमक और विनेगर वाले पानी में छोड़ देना आपने chicken को। और दस मिनट के बाद देखिए पानी का कलर कितना चेंज हो चुका है। इसके बाद एक बार अच्छी तरह से इसको धो लीजिए। धोने के बाद आपने इसको ना छन्नी के ऊपर रख देना है ताकि इसमें एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। फिर आप इसके छोटे छोटे पीसेस कर लीजिए। और ये जो लेग पीस होते हैं, अगर आप इसको साबुत रखना चाहते हैं इसमें आप कट लगा लीजिए ताकि अंदर तक अच्छी तरह से पक जाए। और मोटे मोटे पीसेस हैं उनमें भी आपने कट लगा लेने हैं। फिर आपने chicken को मैरिनेट करना है। एक चम्मच आप इसमें नमक ऐड कर दीजिए, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालना है और एक चम्मच आप इसमें देगी मिर्च पाउडर या लाल मिर्च का पाउडर डाल दीजिए। तीखा कम खाते हैं तो देगी मिर्च पाउडर का यूज़ कीजिएगा। और इसके साथ में अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है आपने, दो चम्मच भर के डाल दीजिए बड़े वाले चम्मच। अच्छी तरह से chicken को मिक्स कर लीजिए और कम से कम तीस मिनट तक आपने chicken को इसी मैरिनेशन में छोड़ देना है, तभी chicken के अंदर तक नमक मिर्च का अच्छा टेस्ट आएगा। अभी हम chicken पकाने के लिए ग्रेवी तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैंने पांच मीडियम साइज के प्याज और चार टमाटर लिए हैं। जो टमाटर है वो मैंने हाइब्रिड टमाटर का यूज किया है। प्याज और टमाटर को आपने बारीक काट लेना है। इसके बाद हम अचारी मिर्च का भी यूज करेंगे। chicken अचारी बना रहे हैं तो अचारी मिर्च भी डाल सकते हैं। मिर्ची में आपने सिंगल सिंगल कट लगा देने हैं और इसके साथ में अचारी मसाला बनाएंगे। एक पैन में एक छोटा चम्मच आपने साबुत धनिया ऐड करना है, एक बड़ा चम्मच इसमें साबुत जीरा ऐड करेंगे, आधा चम्मच आपने इसमें सौंफ ऐड करनी है, मोटी बारीक सौंफ कोई भी आप डाल सकते हैं। एक बड़ा चम्मच आपने इसमें सरसों के बीज ऐड करने हैं, साथ में तीन से चार साबुत मिर्ची ऐड कर दीजिए। इसके साथ में आपने इसमें ना अजवाइन ऐड करनी है, तो आधा चम्मच आपने इसमें अजवाइन का ऐड करना है। और थोड़े से अच्छे फ्लेवर के लिए खड़े मसाले भी साथ में डालेंगे। एक आपने बड़ी इलायची, एक टुकड़ा दालचीनी, साथ में दो से तीन आपने इसमें लौंग ऐड करने हैं। थोड़ी सी मैंने साबुत मेथी भी ऐड की है इसमें। और इसके साथ में बारह से पंद्रह काली मिर्च डालनी है। और इन मसालों को आपने एकदम लो फ्लेम में ना दो से तीन मिनट तक ड्राई रोस्ट कर लेना है। ड्राई रोस्ट करने से एक तो मसालों का फ्लेवर एक्टिवेट हो जाएगा और दूसरा अच्छी तरह से इनका पाउडर भी बन जाएगा। तो ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे मसालों का कलर जो है हल्का सा चेंज होना शुरू हो चुका है। तो ज़्यादा अपने मसालों को जलाना नहीं है, ज़्यादा कलर नहीं चेंज करना है, नहीं तो उनमें कड़वा टेस्ट भी आ जाता है। और इसके बाद आप मसालों को ना ठंडा कर लीजिए। ठंडा करके आपने इनका एकदम फाइन पाउडर बना देना है। तो इसी मसाले का आपने यूज़ करना है अचारी chicken बनाने के लिए।
यहाँ मैंने स्टेनलेस स्टील की कढ़ाई ली है। सबसे पहले उसमें तीन से चार बड़े चम्मच ऑयल के ऐड करेंगे। जब भी हम कोई अचारी डिश बनाते हैं, सरसों के तेल का ही उसमें यूज़ करते हैं और इसके साथ में बारह से पंद्रह कलियाँ आपने कूट के ना लहसुन की डाल देनी है। लहसुन से सरसों के तेल का जो स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होता है वो खत्म हो जाता है। तीन मैंने तेज पत्ता ऐड किए हैं, दो बड़ी इलायची, एक टुकड़ा दालचीनी और इसके साथ में आप इसमें ना दो से तीन छोटी इलायची ऐड कीजिए। और के देखिए साथ में आपने इसमें ना कलौंजी ऐड करनी है। कलौंजी से chicken में बहुत ही अच्छा अचारी टेस्ट आएगा। और इसके बाद आपने इसमें बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करना है। गैस की फ्लेम हाई कर लीजिए और प्याज को आपने तब तक पकाना है जब तक प्याज का कलर जो है थोड़ा सा लाइट गोल्डन ब्राउन होना शुरू ना हो जाए। ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना आपने प्याज को। ये देखिए अब देख सकते हैं प्याज को मैंने अच्छी तरह से पका लिया है। आधा चम्मच आप इसमें हल्दी पाउडर ऐड कीजिए और एक चम्मच आपने इसमें ना काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करना है। इससे ना कलर अच्छा आएगा chicken में। हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर को भी मिक्स करके थोड़ा सा पका लीजिए। अब आपने इन मसालों को ज़्यादा जलाना नहीं है। इसके साथ साथ में आपने इसमें बारीक कटे हुए टमाटर ऐड कर देने हैं। टमाटरों को आप पीस के भी डाल सकते हैं और एक छोटा चम्मच आपने इसमें नमक ऐड कर देना है। नमक से टमाटर जो है वो जल्दी गल जाएंगे। अच्छी तरह से टमाटरों को भी प्याज के साथ मिक्स कर लीजिए और अच्छी तरह से टमाटरों की आपने भुनाई कर लेनी है ताकि टमाटरों का जो कच्चा और खट्टा टेस्ट होता है ना वो खत्म हो जाए। और थोड़ी सी मैंने इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड की है। ये जो अचारी chicken मसाला होता है ना थोड़ा स्पाइसी रहता है खाने में। तो क्या देखिए हरी मिर्च को मिक्स कर लिया है। इसके बाद हम इसमें अचारी मसाला ऐड करेंगे। तो पूरे मसाले का यहाँ पे मैंने यूज़ नहीं किया है क्योंकि chicken की क्वांटिटी थोड़ी सी कम है, तो थोड़ा सा मसाला मैंने बचा लिया है। मसालों को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं प्याज और टमाटर के साथ में और थोड़ा सा मसालों को भी भून लीजिए। जैसे आपको लगे मसाला बिल्कुल ड्राई हो रहा है तो फिर आपने इसमें दही ऐड करना है। तो दो से तीन बड़े चम्मच आपने इसमें दही ऐड करना है और फ्रेश दही का आपने यूज़ करना है। दही आपकी खट्टी नहीं होनी चाहिए। अच्छी तरह से दही को भी मिक्स कर लीजिए और हाई फ्लेम में आपने दही को भी प्याज टमाटर मसालों के साथ अच्छे से पका लेना है। तो ये देखिए अच्छे से मसालों ने पकने के बाद ऑयल छोड़ दिया है। इसके बाद आपने इसमें मैरिनेट किया हुआ chicken ऐड करना है। अब गैस की फ्लेम आपने मीडियम कर देनी है और chicken को प्याज टमाटर के मसाले के साथ अच्छी तरह से आपने मिक्स कर लेना है। जैसे chicken अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा फिर आप गैस की फ्लेम थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं और chicken की आपने ना भुनाई करनी है। तो अच्छे से chicken को पहले गर्म होने देते हैं। जैसे chicken अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा फिर आपने chicken को कम से कम पाँच मिनट तक भून लेना है। भूनने से क्या होता है, एक तो chicken के अंदर तक मसालों का अच्छा टेस्ट आता है, दूसरा जो हमने इसमें प्याज टमाटर डाले होते हैं ना उनके अच्छे से ग्रेवी बन जाती है। तो देखिए chicken को अच्छी तरह से मैंने पाँच मिनट तक भून लिया है। गैस की फ्लेम एकदम कम कर दीजिए, ऊपर से कवर करके फिर आप इसको पाँच मिनट तक पकने दीजिए। तो यहाँ पे मैंने पाँच मिनट तक chicken को एकदम लो फ्लेम में पका लिया है और के देखिए chicken की जो ग्रेवी है उसने ऑयल छोड़ना भी शुरू कर दिया है और बीच में एक दो बार मैंने chicken को ना पलटी भी कर दिया था ताकि chicken जो है कढ़ाई के नीचे ना चिपके। तो इसी तरह से आपने ना chicken की भुनाई करनी है, बिल्कुल लो फ्लेम में पकाइए, chicken सॉफ्ट और जूसी बनेगा, अच्छा इसका टेस्ट भी निकल के आएगा। फिर से ऊपर से कवर कर दीजिए और उसी तरह से आप पाँच मिनट तक फिर से इसको पकने दीजिए। तो chicken को पकाते हुए मुझे टोटली यहाँ पे पंद्रह मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं प्याज टमाटर की अच्छी खासी स्मूथ ग्रेवी बन चुकी है और chicken अच्छी तरह से हमारा यहाँ पे लगभग साठ से सत्तर परसेंट तक पक भी चुका है।
फिर आपने इसमें पानी ऐड करना है, तो गर्म पानी का यूज़ कीजिएगा। ठंडा पानी डालने से chicken फिर से कई बार ना हार्ड हो जाता है खाने में। लगभग दो कप आप इसमें पानी ऐड कर दीजिए, ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि chicken के अंदर ऑलरेडी काफ़ी मॉइस्चर रहता है। तो अच्छी तरह से chicken को मिक्स कर लीजिए और फिर से आपने chicken को ऊपर से कवर करना है। कम से कम दस मिनट तक chicken को पकने दीजिए क्योंकि chicken के जो पीसेस हैं थोड़े से बड़े हैं। अगर आपने chicken के छोटे पीसेस करवाए हो वो बीस मिनट में भी पक जाते हैं। तो यहाँ पे टोटली पच्चीस मिनट हो चुके हैं chicken को पकते हुए। और के देखिए अब देख सकते हैं ग्रेवी ने यहाँ पे ऑयल छोड़ना भी शुरू कर दिया है और chicken के पीसेस अच्छी तरह से सॉफ्ट भी हो चुके हैं। फिर आपने इसमें थोड़ी सी रोस्ट की कसूरी मेथी ऐड करनी है, तो आधा छोटा चम्मच आप इसमें रोस्ट की कसूरी मेथी ऐड कर दीजिए। थोड़ा सा आपने इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालना है और इन सबको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। गरम मसाला वगैरह डालने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने इसमें होल स्पाइसेस का यूज़ भी किया है और साथ में खड़े मसाले अचारी मसाले के साथ ग्राइंड भी किए थे। तो अभी हम इसमें थोड़ी सी अचारी मिर्च ऐड करेंगे। यहाँ मैंने नॉन स्टिक पैन लिया है, एक छोटा चम्मच उसमें ऑयल ऐड करेंगे और पाँच से छः आपने अचारी मिर्च लेनी है, उनमें कट लगा के उनको हल्का सा ना गरम गरम तेल में शैलो फ्राई करना है। और थोड़ा सा मैंने नमक भी ऐड किया है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा मैंने इसमें देगी मिर्च पाउडर ऐड किया है। नमक मैंने तो डाला है ताकि मिर्चें खाने में फीकी ना लगे। अच्छी तरह से हाई फ्लेम में आप मिर्चों को थोड़ा सा शैलो फ्राई कर लीजिए ताकि मिर्चें खाने में सॉफ्ट लगें और इनको पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। डेढ़ से दो मिनट में देखिए ऐसा कलर आ जाएगा। और इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो अचारी chicken मसाला है, जब तक मिर्चें शैलो फ्राई हो रही थी तब तक chicken भी लो फ्लेम में पक रहा था। और के देखिए पता कैसे चलता है chicken अच्छे से पक चुका है, chicken ना हड्डी छोड़ना शुरू कर देता है और कलर भी chicken के ऊपर बहुत ही बेहतरीन आ चुका है। इसके बाद आपने इसमें ना अचारी मिर्चें डाल देनी है, इनको भी मिक्स कर दीजिए और गर्मा गर्म आप chicken को सर्व कर दीजिए। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.